मौन प्रतिरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और मौन प्रतिरोध जो प्रदर्शन है उसका क्या तात्पर्य है। एक तरफ हम अपनी मांगों को मनवाते हैं और मांग को कहते हैं, लेकिन हमारे बीच में कुछ साथी हैं और आज वो मौन प्रतिरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हमारे बीच में बलविंदर जी हैं, हम इनसे जानकारी लेते हैं। कुछ ही देर के बाद में अभी मौन अवस्था के अंदर हो जाएंगे, उससे पहले हम अपनी बात कर लेते हैं। बलविंदर जी, आज आपने मौन प्रतिरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, इसका एक क्या तात्पर्य है और इसे हम क्यों कर रहे हैं?
देखिए, जिस प्रकार से ये मनुवादी सरकार लगातार दलितों का सामाजिक शोषण करती जा रही है, उसके विरोध में आज एक साइलेंट चेतावनी हम दे रहे हैं। या तो आप सुधर जाएं, अन्यथा ये वही समाज है जो आपको अर्श तक लेकर गया था और समय आ रहा है कि अब आपको फर्श में गाड़ भी देंगे। और आखिरी चेतावनी है, हम बार बार रिपीट नहीं करते। हमारे हज़ारों बच्चों को आपने अब तक गिरफ्तार कर लिया, भाई चंद्रशेखर को आपने गिरफ्तार करके रखा हुआ है और आप शोषितों वंचितों की आवाज़ को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये बर्दाश्त से बाहर हो चुका है और आप चिंता ना कीजिए, दो तारीख को हमने शक्ति प्रदर्शन करके आपको दिखा भी दिया है और आने वाले समय में जल्द ही आपको आपकी औकात का भी एहसास हम करा देंगे।
बलविंदर जी, देखा कि दो तारीख को जो आपने एक शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन किया, पूरा भारत बंद किया, उसके बावजूद कोई असामाजिक तत्व आपके बीच में आए और वो उन्होंने उन लोगों को बंद किया और आज तक भी लिस्ट बना रखी है पुलिस ने, उनको घर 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 जाके, गांव-गांव जाके उनको बंद किया जा रहा है।
देखिए, पिछले कुछ समय से जब से दो तारीख का भारत बंद हुआ है, उसके बाद से शासन और प्रशासन ने लगातार सामाजिक उत्पीड़न की हदें पार कर दी हैं। आप देखेंगे मेरठ के अंदर और बुलंदशहर के अंदर दलित लगातार पलायन करने को मजबूर हैं। हमारे हजारों बच्चे अब तक गिरफ्तार हो चुके हैं और पूरे देश भर में एक तरह ऐसा माहौल बना दिया है कि जितने भी उत्पात मचाने वाले हैं वो सब दलित ही वर्ग से हैं। लेकिन हम सरकार को बताना चाहते हैं कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। साहब, अगर हम बहु तीस करोड़ बहुजन समाज के लोगों का गुस्से की परिभाषा को आप ऐसे ही चेक करते रहेंगे तो वो समय दूर नहीं है जनाब कि जब ये बहुजन समाज फिर से सड़कों पर आने को मजबूर हो जाएगा। लेकिन अब के शांतिपूर्वक हुआ था और अगली बार इसका आप विकराल रूप भी देखेंगे।
हाँ, बलविंदर जी, आप जो गृह मंत्री हैं, अगर मैं सीधा सीधा नाम लूँ राजनाथ जी, और वो संसद के अंदर खड़े होकर कहते हैं कि जो पंद्रह परसेंट जो लोग हैं आज इन लोगों से घबराए हुए हैं कि जो दो तारीख को जो भारत बंद था उन्हें एक घबराहट पैदा हो गई है, वो उनके एक आका कह रहे हैं और गृह मंत्री जी कह रहे हैं जिनको इस तरह के बयान नहीं देना चाहिए था।
ये तो वही बेहतर समझ सकते हैं कि उनमें खौफ कितना फैल गया इस बहुजन शक्ति का। देश के अंदर पहली बार ऐसा हुआ कि तीस करोड़ की आबादी अपने अधिकारों के लिए सड़कों पर उतरी और इसका मतलब ये लोग ये समझते थे कि बहुजन समाज विखंडित है जो कभी भी अपने मुद्दों पर एक साथ नहीं आ सकता, लेकिन इन लोगों ने सड़कों पर आके दिखा दिया कि अब बहुजन समाज अपने अधिकारों के लिए सचेत है, सतर्क है और अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करेगा। और ख़ासकर मैं आपके द्वारा एक चेतावनी देना चाहता हूं कुछ लोगों को, ये जो बहुजन समाज के रिजर्व सीट से चुने हुए प्रतिनिधि हैं, एक सौ इकतीस सांसद हैं, आपको अपनी गिरेबान में भी झांकना होगा। या तो आप मनुवाद के साथ हो या हम बहुजन समाज के साथ हो। समय आ गया है, यदि अब भी आप अपनी औकात में नहीं आए तो यही बहुजन समाज जिसने आपको बनाया है, रिजर्व सीटों पे आपको चुन के भेजा है, वही समाज आपका सामाजिक बहिष्कार करने को तैयार है। और ये दोगलापंथी नहीं चलेगी कि जब चुनाव आएगा तो आप हमारे अपने नेता बन जाएंगे, लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म हो जाएगा आप मनुवादियों के गुलाम बन जाएंगे। इसलिए आपको साफ चेतावनी हम दे रहे हैं और हम कुछ मांगे भी रख रहे हैं इसमें कि सर्वप्रथम जो भारत बंद के अंदर हजारों बच्चे गिरफ्तार हुए हैं उनके ऊपर से सभी एफ I आरों को रद्द किया जाए। जो ग्यारह बच्चे हमारे शहीद हुए हैं उन बच्चों के परिवारों को मुआवजा व उनके परिवार से एक एक व्यक्ति को रोज़गार दिया जाए। साथ ही हमारे भाई चंद्रशेखर को बाइज्जत रिहा किया जाए। ये आपको आखिरी चेतावनी है। और समाज गुलाम सांसदों, आपके लिए खासकर आप लोगों का सामाजिक बहिष्कार की शुरुआत हो चुकी है, आप देख चुके हैं। या तो आप लाइन पर आ जाइए, अन्यथा इस सामाजिक बहिष्कार के लिए आप लोग तैयार हो जाइए।
बलविंदर जी, कुछ दिन देखा गया है कि दो चार दिन से अनुसूचित आयोग की तरफ से जो वेबसाइट दी है उस पर कुछ नंबर दिए हैं कि अगर जो दो तारीख के जो एट्रोसिटी का जो मैटर था जिसमें भारत बंद हुआ है कि जो बच्चे बंद हैं उनके लिए एक एप्लीकेशन हमारे पास दें, और वो नंबर ऐसे दिए हैं और कुछ लोगों का मानना है, आप जैसे साथी कह रहे हैं कि वो फ़ोन कभी उठाए नहीं जाते, उठाए जाते हैं तो साफ नहीं है।
नहीं, मजाक बना के रखा हुआ एस सी एस टी आयोग ने। अरे आप जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं, आपको खुद संज्ञान में ये चीज़ लेनी चाहिए थी कि कितने बच्चे, हजारों बच्चे पकड़े जा रहे हैं, हमारी माताओं बहनों को उठाया जा रहा है थानों में, गांव-गांव से हमारे लोग पलायन करने को मजबूर हैं और आप नंबर चला रहे हैं।
जी
आपको वहां खुद पहुंचना चाहिए था। और ख़ासकर हमारे जो सांसद बार बार कह रहे हैं हम अपनी बात रख रहे हैं, अपनी बात रख रहे हैं, लेकिन हमारी सुनवाई नहीं हो रही। अरे सरकार, अगर आप में दम है दीजिए रिजाइन, सरकार गिर जाएगी। कैसे हमारे बच्चों की तरफ कोई हाथ उठा के देख ले, बर्दाश्त से बाहर हो चुका है। ये जुमलेबाजी बंद कीजिए। एक था modi जुमलेबाज, अब दूसरे हमारे गुलाम सांसद जुमलेबाजी में लग गए।
बलविंदर जी एक सवाल, सहारनपुर के सब्बीपुर में शिव कुमार और सोनू भी के रसुआ लगी, उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
सर हमने उसमें क्लियर कहा हुआ है, जितने भी हमारे साथी बच्चे पकड़े गए उनके ऊपर से सारे
जितने नहीं, जो मुख्य योद्धा हैं जिन्होंने ठाकुरों से मोर्चा पहले लिया था, भीम आर्मी से पहले, सोनू और शिव कुमार जो पहले प्रधान थे वहाँ पे, जो जनरल सीट पे लड़के आए थे, जिन्होंने चुनौती दी थी हजारों साल पुरानी परंपरा और संस्कृति के खिलाफ, उनके बारे में आपका क्या कहना है?
नहीं आप
उनके ऊपर रासुका लगी हुई है, पता है आपको?
जानते हैं हमने सर हमने आ, शायद आप हमें जानते नहीं हैं, जब ये केस हुआ था तो delhi के अंदर जो पहला प्रदर्शन हुआ था भाई आ, अपने चंद्रशेखर रावण जी के लिए, जो पहला delhi में प्रोटेस्ट हुआ।
रासुका लगी हुई है उन पर, क्या कहेंगे उसके बारे में?